Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले power grid infrastructure investment trust के बारे में। ये company करती क्या है, इसका बिजनेस कैसा है, सारी चीज़ें हम जानने वाले हैं। और इसमें मैंने इन्वेस्ट किया है लॉन्ग टर्म के लिए भी, शॉर्ट टर्म के लिए भी। ये आप कंफ्यूज हो जाओगे ऐसा क्यों, मतलब इसका मतलब है कि मैंने एक लॉन्ग टर्म पोजीशन ली है, एक शॉर्ट टर्म पोजीशन ली है, दोनों अलग-अलग पोर्टफोलियो के अंदर, ठीक है। जो मैंने एक ट्रेडिंग पर्पस से एक लिया हुआ है इसकी पोजीशन, और एक है लॉन्ग टर्म के लिए। तो जो शॉर्ट टर्म वाली पोजीशन होगी, जो ट्रेडिंग वाली पोजीशन होगी, उसके अंदर जब भी मैं प्रॉफिट लूँगा, जितना भी प्रॉफिट लूँगा वो मैं आपको बताऊंगा जितने प्रतिशत लिया है और मैंने इसको बाय कब किया, परचेस कब किया, इसकी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले टेलीग्राम पे दे दी थी मैंने, ठीक है। वो डेट आपको पता चल जाएगा और सारी चीज़ें। तो आप लोगों ने जिन्होंने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है, जो कि फ्री चैनल है, उससे आपको कुछ पैसे देने नहीं है कभी लाइफ में, जस्ट ये इन्फॉर्मेशन के लिए है ना, और यूट्यूब चैनल पे कभी कोर्स के वजह से आपसे पैसे लिए जाएंगे। तो जस्ट इन्फॉर्मेशन फ्री है लाइफ टाइम के लिए। तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, और आगे वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक भी ज़रूर कर सकते हो। तो जैसे आपने मेरे अगर देखे नहीं है तो वीडियोस पहले के देख लो कि जो भी मैंने इन्वेस्ट किया है, जो भी मैंने शेयर्स लिए हैं, उनमें प्रॉफिट करके दिखाया है। तो जर्नी आपको देखने मिल जाएगी। तो जो भी है रियलिटी में बताता हूँ, बाकी लोगों की तरफ फेक चीज़ें नहीं फैलाता कि ये शेयर इतना होगा उतना होगा ऐसा होगा वैसा होगा, सारी चीज़ें फेक चीज़ें बताने का काम ये चैनल पे कभी नहीं होगा। तो यहाँ पर जस्ट मैं, मुझे क्या लगता है company के बारे में, ये शेयर कैसा है, ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं मेरे चैनल के थ्रू आपको देता हूँ। तो पावर ग्रिड इंफ्रास्ट्रक्चर करती क्या है, इसका बिजनेस कैसा है, तो देखो ये गवर्नमेंट की company है जो इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर इन्वेस्ट करती है, उसको ऑपरेशनल और बाकी सारी चीज़ें करती है। यहाँ पर देख सकते हो। तो जो भी है यहाँ पर जो इमेजेस नज़र आ रही है उससे आपको ये अंदाज़ा लग जाएगा, ठीक है। तो ये इंडिया की फर्स्ट ऐसी company है जो पीएसयू बैंक, पीएसयू company है, ठीक है, जो पब्लिक सेक्टर company है जो इस तरीके का बिजनेस करती है। तो यहाँ पर भी इंफॉर्मेशन आप देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर शॉर्ट में रहता है कि जो इन्वेस्टमेंट करती है, जो ओन करती है, कंस्ट्रक्ट करती है, ऑपरेट्स करती है, मेंटेन करती है और इन्वेस्ट करती है पावर ट्रांसमिशन एंड असेट के अंदर ये company है, ठीक है। तो और ये इंडिया की फर्स्ट है पीएसयू इन्वेस्टमेंट की company, ठीक है। तो पावर ग्रिड कॉरपोरेशन।
के अंडर में आती है। और यहाँ पर देख सकते हो इसका मार्केट कैपिटल और इसका प्राइस, ये सारी चीज़ें देख लो। तो फ़िलहाल प्राइस चल रहा है यहाँ पर 94 का, जो कि काफ़ी अच्छा है, कम कम भाव है अभी फ़िलहाल तो, ठीक है। और यहाँ पर देखेंगे साढ़े आठ हज़ार करोड़ की company है और 90 का इसका लो रह चुका है और लो के आसपास अभी भाव मिल रहा है। तो मुझे तो हमेशा जब भी लो के पास लगते हैं कोई भी शेयर्स तो मैं ले लेता हूँ, लेकिन बाकी चीज़ें भी काम काम आती है, देखना पड़ता है। ऐसा नहीं कि जस्ट लो है आगे भी लो जा सकते हैं, ये भी चीज़ें देखनी पड़ती है। तो और 134 का यहाँ पर हाई रह चुका है, ठीक है। तो हाई से ये काफ़ी अभी डाउन पे मिल रहा है, यानी आप सोच लो फ्यूचर में इसका 134 टारगेट रह सकता है जब भी ये भागना चालू करेगा तो। और 9 का पी है इसका, तो ये वैल्यूएशन वाइज company काफ़ी सस्ती मिल रही है, बुक वैल्यू कम है फ़िलहाल, आसपास है करंट प्राइस के। और आर ओ सी आर ओ ई कुछ यहाँ पर रिटर्न्स नहीं नज़र आ रहे हैं, company रिटर्न्स ही जनरेट नहीं कर पा रही इसके इक्विटी कैपिटल के ऊपर, तो यहाँ पर ये नज़र आ रहा है, ठीक है। और अगर हम देखते एक साल के अंदर company का हाल, तो company देखो एक साल के अंदर आपको नज़र आएगा एक साल में काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है। तो ये गिरावट के वजह से यहाँ पर देख सकते हो फिलहाल ये ट्रेंड पूरा डाउन साइड ही नज़र आ रहा है। और अगर हम तीन साल यानी 2021 से चौदह मई 2021 से ये company का चार्ट दिखा रहा है, तो वहाँ पर देख लो 139 तक ही यहाँ पर या उससे ज़्यादा 140 तक ये जाके फिर से नीचे आ गया है, ठीक है। और पाँच साल की बात करते हैं तो पाँच साल company को हुए नहीं है, जस्ट ये मार्च से है, तो इसीलिए जब से ये मार्केट में आई है, जस्ट नई नई company है मार्केट में आने के बाद, इसीलिए भी मैंने इसकी एक पोजीशन लॉन्ग की है और एक शॉर्ट पोजीशन इसलिए भी की है कि उसमें से कुछ Profit मिल जाए और वो Profit का कुछ फ़ायदा आगे हम कर सकते हैं अदर इसमें लॉन्ग टर्म की शेयर्स ख़रीदने में, या इसी के अंदर अगर ये कभी गिर जाता है तो भी फ्यूचर में यूज़ कर लेंगे, ठीक है। तो पाँच साल के चार्ट में हमको पता चल जाता है कि ये आगे उससे पहले नहीं थी। और पॉजिटिव नेगेटिव चीज़ें देखेंगे तो देखो इसमें पॉजिटिव यहाँ पर दो चीज़ें नज़र आ रही है, जिसके अंदर ये company ऑलमोस्ट डेट फ्री भी है, इसका बुक वैल्यू भी ठीक है और प्रमोटर की होल्डिंग यहाँ पर कम बता रहा है जो पंद्रह टके से कम हुई है, ऐसा भी एक नेगेटिव पॉइंट यहाँ पर आ रहा है। और ये ये company देखो इंडिया ट्रस्ट और पावर ग्रिड इंफ्रा, ये दो company है। देखो इंडिया ट्रस्ट ग्रिड ट्रस्ट, ये भी मैंने company खरीदी है, इसका Video आपको मिल जाएगा मेरे चैनल पे, वो भी आप देख सकते हो। ये भी पावर जनरेशन एंड सप्लाई के अंदर आती है। तो ये दोनों company मैंने लॉन्ग भी किया है और एक ये जस्ट ये शॉर्ट टर्म के लिए भी ली है, ठीक है। और क्वार्टरली रिजल्ट्स देखते हो तो देखो company के क्वार्टरली रिजल्ट्स में आपको नज़र आएगा company जो है इसका सेल देख लो 2021 में टू एटी टू करोड़ का company सेल कर रही थी और अभी सेल कर रही है 241 करोड़ का, यानी सेल्स में गिरावट है, ठीक है। और अगर देखते हैं नेट प्रॉफिट 243 करोड़ का, देखो प्रॉफिट 282 करोड़ में से 243 करोड़ का नेट प्रॉफिट कर रही है, यानी company के एक्सपेंस काफ़ी कम है और ओवरऑल जो भी है प्रॉफिट काफ़ी बचा लेती है company. तो ये सबसे बड़ी बात है company के लिए, ठीक है। और अगर हम यहाँ पर देखेंगे प्रॉफिट एंड लॉस 2018 से, तो यहाँ पर हमको नज़र आएगा company प्रॉफिट 2018 में, सेल्स 2018 में 344 करोड़ का कर रही थी और फिलहाल अभी कर रही है 2023 में company ने किया है 1000 करोड़ का सेल, 1049 करोड़, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा सेल्स में ग्रोथ देखने मिला। और प्रॉफिट देखेंगे तो देखो 2018 में 114 करोड़ का प्रॉफिट किया और अभी लॉस किया। तो लॉस के पीछे वजह क्या बनी, तो ये है एक्सपेंसेस। company ने एक्सपेंसेस उसके सेल के मुकाबले ज़्यादा हो गया और उसके वजह से ये ये 2023 में company ने लॉस किया। और लॉस का इम्पैक्ट क्या हुआ कि शेयर एक साल में काफ़ी डाउन आ गया, ठीक है। तो ये वजह होती है, मेन वजह यही होती है company के फंडामेंटल ही सबसे बड़ी वजह होती है। बाकी बाद में वो न्यूज़ आती है उसके बेस पे थोड़ा बहुत गिर जाता है तो या बढ़ जाता है। मेन फंडामेंटल होता है क्योंकि उसको लॉन्ग सर्वाइव करने के लिए फंडामेंटल ही काम आते हैं, तो इसीलिए ज़्यादा इस पर फोकस करता हूँ। और ये शेयर अभी गिरावट में मिल रहा है इसलिए मैंने लिया है और बाकी चीज़ें मुझे सही लग रही है और नई नई company आई है इसलिए भी मैंने इसको लिया है। और अगर देखते हैं बैलेंस शीट, तो बैलेंस शीट में आपको नज़र आएगा company का रिजर्व माइनस में चला गया है, ठीक है। रिजर्व ही माइनस में है, ये चीज़ थोड़ी ख़राब है फिलहाल। और लोन company पर 572 करोड़ का है। देखो ये गवर्नमेंट के अंडर में गवर्नमेंट की company है, इस वजह से आप यहाँ पर थोड़ा बहुत ट्रस्ट करके चल सकते हो, ठीक है। शेयर होल्डिंग का कोई यहाँ पर बताया गया नहीं है, आगे वो भी अपडेट हो जाएगा, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर जो भी है जैसा भी है company के बारे में मैंने बता दिया है कि company का बिजनेस, इसका फंडामेंटल, सारी चीज़ें, और मैंने इसकी पोजीशन क्या बना के रखी है, मैं इसमें क्या करने वाला हूँ, ये सारी चीज़ें आपको बता दी है। तो आगे आपको देखना है कि इसमें से मैं प्रॉफिट करता हूँ, आगे ये क्या किस तरीके की जर्नी रहती है। जो कुछ भी अपडेट के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, टेलीग्राम को भी ज्वाइन करके रखना है। कोई पैसे ज़्यादा लगते नहीं, फालतू चैनल को सब्सक्राइब करके या ज्वाइन करके रखने से अच्छा इन्फॉर्मेशन है जो लाइफ टाइम फ्री रहने वाली है, जिसमें मेरा मैं खुद का टाइम दे रहा हूँ, मैं मेरे रिकॉर्ड के लिए मैं ये सारी चीज़ें रख रहा हूँ कि मैंने जो भी प्रॉफिट किया और किसी को और जो नए लोग मार्केट में आ रहे हैं उनको सीखने के लिए कुछ चीज़ें मैं मेरे तरफ से कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ, क्योंकि मार्केट में काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव चीज़ें बताई जाती है, गलत चीज़ें इन्फॉर्मेशन दी जाती है जिससे बहुत लोगों का नुकसान होता है। तो मेरी एक कोशिश रहती है कि मैं लोगों को सही बताऊँ, लेकिन सही रास्ता किसी को ज़्यादा पसंद नहीं आता, ये फैक्ट है। तो बाकी मर्ज़ी खुद की होती है, फिर एक बार गलत रास्ते पे जाके फिर आके देख लो, ठीक है। तो आपके लिए हमेशा ये चैनल हमेशा हमेशा फ्री रहने वाला है और नॉलेज इसी तरीके से मिलने वाला है। तो वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करो, शेयर करो दोस्तों के साथ और कमेंट भी कर सकते हो अच्छा लगा तो। Thank you very much for watching my video, thank you, bye bye.